नमस्कार साथियों, यदि आप केवीएस में जॉब करना चाह रहे हैं और सरकारी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। जी हां साथियों, बताना चाहेंगे अब kendriya vidyalaya sangathan जो कि प्री प्राइमरी शिक्षक वैकेंसी भी करवाएगा। जी हां साथियों, यदि ये वैकेंसी सफल हो जाती है तो इन वैकेंसीज को परमानेंट भी कर दिया जाएगा। बताना चाहेंगे आपको कुल मिलाकर के जो कि 450 केवीएस विद्यालयों में ये भर्तियां की जाएंगी जो कि प्री प्राइमरी है, यानी कि बाल वाटिका। जी हां साथियों, बताना चाहेंगे बाल वाटिका के पद इन भर्तियों में शामिल रहेंगे। और आप क्लियरली देख सकते हैं बाल वाटिका जो कि इसमें सब्जेक्ट दिया हुआ है opening of the section of Bal Vatika, यानी कि for children of five plus years of age, यानी कि पांच साल जो कि पांच साल वाले बच्चे होते हैं उन्हें पढ़ाने के लिए जो बाल वाटिका शिक्षक कहलाते हैं उन्हीं की ये भर्ती शुरू हो चुकी है, शुरू होगी जो कि अब होने जा रही है। जो कि पिछले साल भी 50 केवीएस विद्यालयों में ये भर्तियां शुरू हुई थी, लेकिन अब धीरे-धीरे इन भर्तियों को लाया जा रहा है केवीएस में भी। यदि आपके पास भी टीचर ट्रेनिंग कोर्स है या सर्टिफिकेट आपने किया हुआ है तो आप भी प्री प्राइमरी यानी कि बाल वाटिका शिक्षक अभ्यर्थियों मतलब कि शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं। जी हां साथियों, बहुत ही अच्छा और सुनहरा अवसर है। आप देख सकते हैं इसमें एंगेजमेंट ऑफ ये वाली जो मैं आपको दिखा रहा हूं पूरी जानकारी वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिए। Engagement of teachers and care givers यानी कि हेल्पर्स, यानी कि इसमें टीचर्स की जो कि बाल वाटिका टीचर्स है उनकी तो जॉब है ही, और साथ में इनमें इसमें केयर गिवर्स यानी कि टेक जो कि केयर टेकर है उनके लिए भी ये जॉब अवेलेबल है। और आप देख सकते हैं इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कॉन्ट्रैक्चुअल, यानी कि अभी ये वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट लेवल पर चल रही है, जो कि आप देख सकते हैं। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी समझाऊंगा, आप देख सकते हैं इसमें। और साथ ही बताना चाहूंगा कुल मिलाकर के 450 यानी कि 450 पूरे भारत देश, पूरे भारत भर में ये 450 केवीएस विद्यालयों में ये वैकेंसी है। और रीजन बाय दे, देख सकते हैं आप, यदि आप आगरा से है तो आपको बताना चाहूँगा 21 वैकेंसी है जो कि आगरा रीजन से है। अहमदाबाद की बात करें तो अहमदाबाद में 19 वैकेंसी है, जी हाँ आप देख सकते हैं। और बेंगलोर की बात करें, यदि आप बेंगलोर से है तो बेंगलोर में 20 वैकेंसी है। आप बैंक आप किसी ना किसी रीजन से इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये केवीएस ऑल इंडिया लेवल पर है, जो कि पूरे देश भर से अभ्यर्थी इन भर्तियों को अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं भोपाल से भी है और भुवनेश्वर से भी है, चंडीगढ़ से भी है 19 है, चेन्नई से 20 है और देहरादून से 21 वैकेंसी है, दिल्ली से 7 है और इसमें एर्नाकुलम जो कि शायद यानी कि ये केरला से है। और आप देख सकते हैं इसमें साइड में भी देख सकते हैं इसमें राज्य का नाम लिखा हुआ है। और आप देख सकते हैं कि आप ये परमानेंट जो कि है, हाँ जी हाँ साथियों, और एर्नाकुलम से बता दिया है, गुरुग्राम हरियाणा से भी है, और यहाँ तक कि गुवाहाटी आसाम से है, और हैदराबाद जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से भी है ये वैकेंसी। यदि आप जबलपुर मध्य प्रदेश से भी है और जयपुर राजस्थान से भी है, जो कि आप देख सकते हैं कितनी सारी वैकेंसी है राजस्थान जयपुर के अंदर, इन इन शहरों के अंदर जहाँ जहाँ ये केवीएस विद्यालय है। जम्मू से भी है, कोलकाता से भी है, लखनऊ से भी है, मुंबई से है, पटना से है, और रायपुर छत्तीसगढ़ से है, रांची झारखंड से है, आप देख सकते हैं, सिलचर से है जो कि त्रिपुरा में है, और तिन ये तिनसुकिया है जो कि मिजोरम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, इन राज्यों को भी ये रीजन है। और देख सकते हैं कुल मिलाकर के चौदह इनमें वैकेंसी है, और वाराणसी है उत्तर प्रदेश जो कि, जी हाँ साथियों, बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन, पूरी जानकारी आप देख सकते हैं। ये नोटिफिकेशन जो कि साथियों बताना चाहूंगा 4 जुलाई 2023 को ये नोटिफिकेशन जारी हुई है, लेकिन ये पहले ही आ गई थी, लेकिन इसे अपलोड 4 मतलब कि कल किया गया था, जो मैं वीडियो आज आपको बना के दे बता रहा हूं 5 जुलाई को। आप देख सकते हैं notification for admission of Bal Vatika 3 के लिए 5 जुलाई से लेटेस्ट है। Opening of online registration of Bal Vatika जो कि ये टाइमिंग दी हुई है। Last date of online registration for Bal Vatika आप देख सकते हैं इनमें बच्चों के एडमिशन को लेकर के और छात्रों के लिए भी वैकेंसी नोटिफिकेशन जारी होगी, जो कि आने वाले कुछ ही दिनों में ये शुरू हो जाएगी। अगर ये सफल होती है तो इसके बाद में इसे परमानेंट वैकेंसी भी किया जाएगा, जो कि प्री प्राइमरी लेवल पर ये वैकेंसी होगी। देखा जाए तो बहुत ही अच्छा गोल्डन ये सुनहरा अवसर है। जी हाँ साथियों, बताना चाहेंगे आपको, आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ सिलेक्टेड 450 यानी कि 450 KVS Balvatika 3 जो कि एडमिशन शेड्यूल फॉर बाल वाटिका 3 के लिए भी आ चुका है। यदि आप इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी हैं तो आप अभी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है, गोल्डन चांस है आप सभी के लिए। आपको मैं दिखा देता हूं इसमें जो कि आपकी क्वालिफिकेशन भी ये दी हुई है। आ, साथियों देख सकते हैं आप, qualification for Bal Vatika teachers prescribed by NCTE in below below. जी हाँ साथियों, बिलो यानी कि नीचे दी हुई है, आप देख सकते हैं। सीनियर सेकेंडरी जो कि इसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है, सीनियर सेकेंडरी क्लास ट्वेल्थ और its equivalent from a recognise board with least 50% marks के साथ में आपके पास 12वीं पास होना चाहिए। और साथ में देख सकते हैं आप एन टी ई यानी कि नर्सरी टीचर एजुकेशन जो कि प्री एजुकेशन आप देख सकते हैं, ये इसका जो क्वालिफिकेशन है ये दी हुई है इसमें diploma in nursery teacher education या फिर प्री स्कूल एजुकेशन या early childhood education programme d.e.c.ed of duration of not less than two years of B.Ed या बीएड अगर आपने किया हुआ है तो उसमें nursery from NCTE recognise institutions. जी हाँ साथियों, स्पेशल फॉर इसी के लिए आपके पास में सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप इन भर्तियों के लिए भी आवेदन कर सकेंगे। और साथियों आप देख सकते हैं इसमें नीचे दिया हुआ है one care giver shall be engaged by each of the KVS for Bal Vatika three, यानी कि इन केवीएस विद्यालयों के लिए जो कि बाल वाटिका थ्री है इनके लिए साथ में आप इन, साथ में इन्होंने केयर गिवर्स यानी कि केयर टेकर्स की भी इनमें वैकेंसी है जो कि वो भी कॉन्ट्रैक्ट स्तर पर है। जी हाँ साथियों, केयर टेकर की जो वैकेंसी है वो भी कॉन्ट्रैक्ट स्तर पर है। यदि आप इच्छुक है तो आप आवेदन कर सकते हैं इन भर्तियों के लिए। आप बताना चाहेंगे आपको, आप देख सकते हैं इनमें जो कि हेल्पर के लिए है, केयर गिवर्स या फिर हेल्पर, दोनों को हम एक ही पोस्ट, दोनों को नाम अलग-अलग है लेकिन पोस्ट एक ही है जो कि देख सकते हैं उसके लिए भी क्वालिफिकेशन दी हुई है। इसमें सेकेंडरी क्लास, क्लास टेंथ या इसके समकक्ष होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए और 18 इयर्स आपकी एज होनी चाहिए और इंट्रोड्यूसिंग साथ में training in pre school education या फिर और any person processing skill training, adequate training या prescribed N I P C C D, N S D C और एनी अदर इंस्टीट्यूशन से आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। और salary for helper shall be per the rates application for semi skilled person. आप देख सकते हैं इसमें जो कि क्वालिफिकेशन दी हुई है, सैलरी दी हुई है और ये जो कि आप बताना चाहूँगा आपको ये वैकेंसी, ये शायद सैलरी दी हुई है, आप देख सकते हैं। और आप केवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे और वहां पर अनाउंसमेंट सेक्शन में जैसे ही जाओगे तो आपको ये वाली पीडीएफ मिल जाएगी जिसे आप डाउनलोड कर करके आराम से पढ़ सकते हैं। और आप सभी जानते हैं, जी हाँ साथियों, केवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना है। आप देख सकते हैं इसमें further smart class facilities introducing good audio systems, the other teaching aids and storage facility. इसमें इनिशियली सम ऑफ रुपीस जो कि दी हुई है तकरीबन thousand shall be made available and initial grant of KVS headquarter government funded KVS towards the, ये आपके मतलब का नहीं है लेकिन इसमें सैलरी भी कहीं ना कहीं दी होगी तो आप एक बार ज़रूर एक बार चेक कीजिएगा। उसके बाद में आपके पास सुनहरा अवसर है तो आप आवेदन कर सकते हैं। इच्छुक एवं योग्य अभ्यर्थी बताना चाहेंगे अगर ये वैकेंसी सफल होती है तो इसके बाद में परमानेंट वैकेंसी भी जारी की जाएंगी। उसके बाद में केवीएस में प्री प्राइमरी और पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी जो कि अब नोटिफिकेशन जारी होगी वो पीआरटी, पीजीटी, टीजीटी के लिए होगी, लेकिन उनके साथ में अब प्री प्राइमरी के लिए भी भर्तियां निकलेंगी। जी हाँ साथियों, बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है यदि आप सब शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं केवीएस के लिए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।